नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Ajayastromoneyguru पर, जहां हम आपको देते हैं ताज़ा जानकारी और उन्नत विश्लेषण विभिन्न commodities पर। आज हम बात करेंगे CBOT गेहूं फ्यूचर्स में आए ताजे बदलावों की। आज हम चर्चा करेंगे Chicago board of trade CBOT गेहूं फ्यूचर्स के बारे में, जिसमें गुरुवार को थोड़ी बढ़ोतरी देखने को मिली। पिछले सत्र में लगभग स्थिर रहने के बाद बाजार ने इस सप्ताह की शुरुआत में 15 सप्ताह के निचले स्तर पर गिरने के बाद वापसी की है। सबसे सक्रिय गेहूं कॉन्ट्रैक्ट CBOT पर शून्य दशमलव एक प्रतिशत बढ़कर पाँच डॉलर और इकसठ सेंट प्रति बुशल हो गया। व्यापारी अमेरिकी कृषि विभाग यूएसडीए द्वारा शुक्रवार को जारी होने वाले महत्वपूर्ण डेटा के इंतजार में पोजीशन ले रहे हैं। यूएसडीए अपने अगले तिमाही स्टॉक्स रिपोर्ट और 2024 एकड़ रिपोर्ट को शुक्रवार को 1600 जीएमटी पर जारी करने वाला है। इस सप्ताह की शुरुआत में गिरावट के बाद गेहूं बाजार ने कुछ सुधार दिखाया, जिसे अमेरिकी फसल की तेजी से प्रगति, अच्छे उत्पादन और रूस तथा ब्लैक सी क्षेत्र में स्थिर मौसम की स्थितियों का समर्थन मिला। बुधवार को कमोडिटी फंड्स ने CBOT गेहूं फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट्स के नेट खरीदार रहे, जिससे बाजार में फिर से रुचि और विश्वास का संकेत मिला। इसके अलावा यूक्रेन के अनाज निर्यात ने 2023-24 जुलाई जून मार्केटिंग सीजन के लिए 26 जून तक 50.3 मिलियन मीट्रिक टन तक की वृद्धि दर्ज की, जो पिछले साल के 48.4 मिलियन मीट्रिक टन से अधिक है, कृषि मंत्रालय के डेटा के अनुसार। जैसे जैसे बाजार यूएसडीए रिपोर्ट का इंतजार कर रहा है, CBOT गेहूं फ्यूचर्स में मामूली वृद्धि भविष्य की आपूर्ति और मांग के परिदृश्यों के बारे में व्यापारियों के बीच सावधानीपूर्ण आशावाद को दर्शाती है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का विश्लेषण। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। हमें कमेंट्स में बताएं कि आप किस कमोडिटी पर अगला विश्लेषण चाहते हैं। धन्यवाद।